नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अंजली आनंद और आप देख रहे हैं खबर बिहार सबसे पहले बात करते हैं मिशन दो हजार चौबिस को लेकर जी हाँ आपने अक्सर देखा होगा खास तोर पर राजनिती गलियारों की बात की जाए बिहार हमेशना से प्रयोग साला रहा है और इस बार बिहार के मुख्यमंतिने नितेश कुमार ने ये बिरा उठाया है ठट फ्रंट की जो बाते होती थी उसको अब मेंट फ्रंट बनाने की बात कही जारी है जिहाद तीन दिनों के दिल्ली दोरे के बाद सियम नितेश कुमार बिहार लोटे और सियासी गलियारों म इसी बात की चर्चा हो रही है कि आखिर विपक्ष को एक जुट करने के मकसद में नितिश कुमार किस हद तक काम्याब रहे हाला कि विपक्ष को एक जुट करने के लिए नितिश कुमार की मुहिम रंग लाती हुई नजर तो आ रही है पश्चमंगाल के सियम ममताब अनर्जी ने इस बात का दाबा किया है कि 2024 के लोग सभाचुनाओं में बरा खिला होगा विपक्ष एक जुट होकर बीजेपी को चुड़ाती रेगी और केंद्र में विपक्ष की सरकार बनेंगे क्या ममताब अनर्जी और के साथ साजा करेंगी क्या लैब्ट ममताब अनर्जी के साथ गठबंधन में शामिल होगा जबकि नितेश कुमार बिना कंग्रेस और लैप्ट के गठबंधन की सोच भी नहीं रहे है वहीं पटना दोड़ी पर तेलांगना के सीयम के चंदरशेखर राव आये थे लेकिन तीसरे मोर्चे के गच्छन पर उनसे सहमती नहीं बन पाई के चंदरशेखर राव कॉंग्रेस के विना तीसरे मोर्चे का गठन चाहते है जबकि नितिश कुमार इस बात पर राजी नहीं है पेज इस बात पर भी फसाफवा है कि वीजेपी के सबसे गधावनेता और प्रधान मंत्री नरिन मोदी के खिलाब विपक्ष की तरब से पीम उमेदवार कौन होगा इस सवाल का जवाब फिलाल नितिश कुमार के पास में नहीं है त्हालन पेटे ओधिके आम याथी ओधिका मदेर बंदूरा आचे शॉए वह तो अचीह आचे अमरा इकाट करलो अबका टेस्थ को तरसे आधिका था ताफस्यूसिर्टी के रहें